चैनल की तरफ से आज आपको दूध के साथ क्या खाएँ और क्या ना खाएँ, दूध के साथ कौन कौन चीज़ परहेज है जिससे दूध खाने से के साथ खाने से विपरीत प्रभाव पड़ता है, उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो दूध को पहला मछली के साथ नहीं खाना चाहिए, नहीं तो इससे फूड पॉइजनिंग, पेट दर्द होने की संभावना रहती है। कहीं कहीं कहा गया है चर्म रोग भी होने की संभावना रहती है। कुछ लोगों को ऐसा देखा गया है कि खिचड़ी में दूध मिलाकर खाते हैं तो उनको भयानक चर्म रोग हो जाता है। अतः दूध के साथ नमक का प्रयोग भी वर्जित है। तो मछली का प्रयोग तो वर्जित है, अंडे का प्रयोग वर्जित है, तो दूध के साथ कभी अंडा और मछली न खाएं। दूसरा, नमक भी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि दूध के साथ नमक खाने से चर्म रोग होने की संभावना रहती है। दूध और दही साथ में सेवन नहीं करना चाहिए, हानिकारक प्रभाव पड़ता है। खट्टी चीज़ के साथ, जैसे अचार हो या कोई खटाई हो, उसके साथ दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर जो आप खट्टी चीज़ खाना चाहते हैं तो दो घंटे का अंतर दूध सेवन से पहले या दो घंटे का अंतर दूध सेवन के बाद रखना बहुत ही अच्छा होता है। तिल और नमक का सेवन बिल्कुल ना करें दो घंटे के अंतर पर। और उड़द की दाल, उड़द की दाल दूध के साथ सेवन नहीं करना चाहिए, नहीं तो नुकसान होता है, उल्टी आ सकती है, पाचन में परेशानी होती है और पेट दर्द आदि हो सकते हैं। अतः गाय के दूध का सेवन करने में इन सावधानियों को बरतें। पहला, नमक न खाएं। दूसरा, मछली अंडे के साथ न खाएं। तीसरा, उड़द के दाल के साथ नहीं खाएं। चौथा, दही दूध मिलाकर साथ में नहीं खाएं। और पाँचवा, तिल और नमक के साथ नहीं खाएं। अतः ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।